तो दोस्तों, अगर आप भी security question के लिए टीचर्स नेम पता करना चाहते हैं, आपका लॉक लग गया है, ऐप लॉक लग गया है और उसको खोलते हैं तो जब रीसेट करते हैं पासवर्ड को, चेंज करते हैं पासवर्ड को, तो माँगता है security question के लिए टीचर्स नेम। ओके, तो टीचर्स नेम आपको पता है नहीं तो कैसे उसको खोलेंगे आप, इसका प्रॉब्लम सॉल्व करने वाला हूँ, आपको बताने वाला हूँ कि आपको टीचर्स नेम कहाँ पर मिलेगा। ओके, तो सब कुछ इस वीडियो में बताया हूँ। जैसे कि इस मोबाइल के अंदर मैं दिखा रहा हूँ reset from security question, app lock में जब यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड किया तो यहाँ पे इस प्रकार से आ रहा है। अब यहाँ पे security question में जाने के बाद यहाँ पे बता रहा है what is the name of your teacher. अब यहाँ पे टीचर्स नेम अगर आपको पता होता है जो आपने सेट किया था तो आप तो यहाँ पे खोल लेते। ओके, और अगर आपको पता नहीं है तो फिर आपको टीचर्स नेम पता करना पड़ेगा। अब इसको टीचर्स नेम पता करने के लिए आपको कहाँ पर जाना है ये मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, सबसे पहली बात आपको सेटिंग ओपन करनी है। ओके, अब सेटिंग ओपन करेंगे जब तो आपको वहाँ पे दिखेगा पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक। ओके, तो पासवर्ड करके कुछ यहाँ पे दिखेगा, वहाँ पे आपको ढूंढना है। अब हर फ़ोन में अलग अलग तरीके से खुलेगा लेकिन मिल ही जाएगा। ओके, जहाँ से ऐप लॉक सेटिंग होती है, privacy privacy सेटिंग होता है, वहाँ से आप जाओगे तो फिर आपको पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक मिलेगा या फिर नॉर्मल पासवर्ड करके ही होगा। उसके अंदर जाएंगे तो privacy password यहाँ पे दिखेगा। ओके, और जब privacy password आपको दिखेगा तो privacy password में जाने के बाद आपको यहाँ पे लॉक मांगेगा, जो privacy लॉक होता है, जो जिससे आप लॉक खोलते थे, ऐप लॉक खोलते थे, वो वाला लॉक अगर आप यहाँ पे डाल देंगे तो आपको तो यहाँ पे security question को सेट करने का मौका मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देखो मैंने डाल दिया तो security question यहाँ पे खुल गया। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे खुलने के बाद क्या मांग रहा है, फिर से दोबारा लॉक वही वाला मांग रहा है। ओके, अब वही वाला लॉक जो ऐप लॉक होता है वही वाला लॉक डालना है। और जब वो लॉक आप डाल देंगे तो फिर आपका जो पासवर्ड जो टीचर्स नेम होता है उसको आप चेंज भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको वही वाला डालना है, कुछ भी आप डाल सकते हैं टीचर्स नेम में। अब यहाँ पे देखो मैं दोबारा से पासवर्ड डाल रहा हूँ और पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे जब डन किया तो देखो यहाँ पर what is the name of your teacher, यानी क्या सेट करना चाहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करना है, जो भी आपके मन में आता है दूसरा नाम वहाँ से आप सेट कर सकते हो। ओके, जैसे कि मैं यहाँ पे कुछ डाल देता हूँ, जैसे कि देवनंदन सर को मैं शॉर्टकट में डाल देता हूँ देव। ठीक है, देव सर, सिर्फ देव लिख देता हूँ। ओके, तो डी ई वी करके यहाँ पे स्पेस डाल देते हैं और ज़्यादा अच्छा रहेगा अगर एकदम शॉर्टकट नाम डालेंगे वही अच्छा रहेगा। ओके, क्योंकि हिंदी में हो गया तो चलो हिंदी में ही छोड़ देते हैं, और हिंदी में हो गया है देव तो देव छोड़ देते हैं। अब इतना अगर आप आपका काम अगर हो जाता है तो इतना तो आप देव सेट कर दिए हैं। अब वहाँ पे दोबारा से अगर आप रीसेट करने के लिए आपको यहाँ पे पासवर्ड जब गलत डालेंगे तो फॉरगेट पासवर्ड करेंगे। फॉरगेट पासवर्ड करेंगे तो फिर यहाँ पे security question के लिए जब अब यहाँ पे टीचर्स नेम आपने सेट कर दिया है देव, अब यहाँ पे जैसे ही आप टीचर्स नेम यहाँ पे देव डाल देंगे तो आपका जो है पासवर्ड चेंज करने का मौका आपको मिल जाएगा और आप आसानी से चेंज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है set privacy password use difference यहाँ पे कर सकते हैं, यहाँ पे दूसरे प्रकार का लॉक लगा सकते हैं, पैटर्न लॉक लगा सकते हैं, फोर डिजिट वाला लगा सकते हैं। ओके, हर तरीके का लॉक लगा सकते हैं। लेकिन ये सब करने के लिए आपको तो लॉक पता करना ही है, ऐप लॉक होना ही चाहिए पता। अब यहाँ पे मेन प्रॉब्लम यहाँ पे होती है कि यार हमको जब पता ही नहीं है लॉक तो हमको privacy password आपको पता ही नहीं है तो फिर कैसे टीचर्स नेम पता करूँ। तो दोस्तों आपको बहुत सारे वीडियो में आपको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है कि यहाँ से पता करो, वहाँ से पता करो। जब आप भूल गए तो भूल गए, आपको नहीं मिलेगा तो नहीं मिलेगा। आपको बस एक ही उपाय है, जो आपका उपाय क्या है मैं आपको बता देता हूँ। आपको ना अपना फ़ोन को ना रीसेट करना पड़ेगा। रीसेट कैसे करना है, आपको जो भी डाटा वाटा सब है इंपॉर्टेंट उसको बाहर निकाल लो। आपका ऐप के अंदर तो कुछ होगा नहीं डाटा, अगर ऐप के अंदर डाटा है तो फिर आप समझो भूल जाओ उसको, और अगर ऐप के अंदर डाटा नहीं है तो सारा रीसेट ऑल डाटा करना पड़ेगा आपको। और रीसेट करने के बाद दोबारा से ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा और दोबारा से आप ऐप लॉक लगा सकते हैं नया तरीके से। ओके, जब रीसेट मार देंगे तो सब कुछ हट जाएगा। आपको रीसेट मारना कैसे है, एडिशनल सेटिंग में जाना है, वहाँ पे आप सर्च में डाल दोगे इरेज डाटा या फिर रीसेट करके डालेंगे तो फिर यहाँ पे आपको दिख जाएगा फैक्ट्री रीसेट। फैक्ट्री रीसेट करने के बाद इरेज ऑल डाटा पे क्लिक करना है और उसके बाद क्लिक करने के बाद सारा का सारा डाटा आपको डिलीट कर देना है। लेकिन दोस्तों आपको ध्यान रहे कि आपका डाटा पहले से जो इम्पोर्टेंट है वो कहीं दूसरे फ़ोन में शेयर कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।